एक 60 फीट गहरा कुआं और कुएं के अंदर एक महिला की बॉडी है और उसके बॉडी के ऊपर एक अजगर सांप है, एक कोबरा सांप है और वहां पर छह घंटे तक वन विभाग की टीम जाकर खड़ी रही, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो कुएं के अंदर उतरकर उस बॉडी को निकाले। अब वहां पर पुलिस की टीम आती है, पुलिस वाले भी वहां पर कई घंटा तक खड़े रहते हैं, लेकिन किसी पुलिस वाले की हिम्मत नहीं होती कि वो कुआं के अंदर जाए और पूरा का पूरा गांव वहां पर मजमा लगाकर एक प्रकार से आप कहिए कि वहां पर एक नौटंकी देख रहा था कि कैसे कुएं के अंदर अजगर, कोबरा और ना जाने कई प्रकार के जहरीले सांप एक महिला की बॉडी के ऊपर या उसको चारों तरफ से घेर कर खड़े हैं और उस बॉडी को निकालने की कोई हिमाकत नहीं कर पा रहा। यही खबर आपको हम आगे सुनाएंगे, जो सुनने में आपको बड़ा विचित्र लगेगा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। पूरा का पूरा मामला झांसी का है। झांसी में एक थाना पड़ता है जिसका नाम है पुंछ थाना। अब उस थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक गांव का मामला है। बताया जाता है कि एक महिला लगभग तीन दिन से गायब थी। अब महिला तीन दिन से गायब थी तो परिवार वाले उसको ढूंढ रहे थे। अचानक पता चला कि एक कुएं के अंदर उसकी बॉडी मिली है। अब कुआं में पानी नहीं है, बल्कि कुआं बिल्कुल सूखा है, लेकिन 60 फीट इसकी गहराई है। अब 60 फीट गहरे कुएं में उतरने के लिए तो कई लोग उतर जाते, लेकिन होता क्या है कि उस कुएं के अंदर अजगर सांप, कोबरा सांप और कई प्रकार के अलग-अलग जहरीले सांप वहां पर उस महिला के बॉडी के चारों तरफ उसको घेर कर खड़े हैं, उसके बॉडी के ऊपर जाकर बैठे हैं। अब यही सबसे बड़ी समस्या है कि आखिरकार उन सांपों से कैसे कोई लड़े, कैसे उन सांपों को कोई वहां से हटाए और उसके बाद उस महिला को वहां से बाहर निकाले। वहां पर बताया जाता है कि वन विभाग की टीम आती है, अपने पूरे फोर्स के साथ आती है, कर्मचारियों के साथ आती है। छह घंटा तक कुएं के आसपास वन विभाग की टीम आकर और पुलिस की टीम आकर वहां पर खड़ी रहती है। कुएं में झांक कर कर्मचारी जो पुलिस होते हैं, दरोगा होते हैं, वो देखते हैं, लेकिन उनके पास कोई उपाय नहीं मिलता कि आखिरकार उस बॉडी को निकाला कैसे जाए। कोई भी आदमी इसके लिए तैयार ही नहीं होता कि वो कुआं के अंदर जाएगा। अब यहां पर सबसे बड़ी समस्या हो गई है कि सबसे पहले अजगर सांप, कोबरा सांप, जो सांप है उनको वहां से निकाला जाए, उनको कुएं के अंदर से हटाया जाए और उसके बाद उस महिला की बॉडी को निकाला जाए।
और बताया जाता है कि रात के 9 बजे तक वहां पर वन विभाग की टीम और पुलिस की टीम खड़ी रही और 9 बजे तक जब कोई उपाय नहीं मिला तो वापस पुलिस फोर्स और वापस वन विभाग के कर्मचारी लौट गए। और इसके बाद वहां पर पूरे के पूरे के गांव में एक प्रकार का आप कहिए कि वहां पर मेला लगा है कि लोग वहां पर कुआं में देखने आते हैं कि कैसे कोई अजगर सांप, कोई कोबरा और कई प्रकार के और जहरीले सांप उस महिला के बॉडी को घेरकर चारों तरफ से कुएं के अंदर बैठे हुए हैं। फिलहाल अब आगे पुलिस क्या उपाय लगाएगी, कैसे वहां से निकालेगी, यह तो आगे आने वाला समय बताएगा। लेकिन फिलहाल पूरे गांव में और आसपास के पूरे के पूरे इलाके में एक प्रकार से सनसनी बनकर यह खबर फैल गई। लोग कई कई किलोमीटर दूर से उस कुएं को देखने आ रहे हैं। लोग कुएं के आसपास मेला लगाकर, मजमा लगाकर वहां पर वहां पर सारा का सारा जो अजगर सांप है, कोबरा सांप है, उसको देख रहे हैं। बाकी हमने खबर आप तक पहुंचा दी है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।